वाही गुर्जी का खालसा वाही गुर्जी की फते तुसी देखरों दा पंजाब लाई बिना किसी संदे तो नाम सिम्रन करना ते मान मिच कई तरा दे शंका संदे लेके सिम्रन करना दोहां मिच बहुत फरक है पूरे विश्वाश तेस मरपन नल सिम्रन करना कि गुरु मेरे नाल बैठी है ते उपरो मान नल सिम्रन करन विच बहुत फरक है विश्वाश ता ओ चीज है जिसनू अपने गुरु ते अटूट विश्वाश आगया फिरता जो ए अपा चक्रा विच पैयां चुरासी विच पैयां ए साब मिट जानगे गुरु जी संगत क्यों बनाई से गुरु जी दा अटूट विश्वाश होए गुरु ते असी गुरु दे लड़ लगे असी चंगे राते चलिए संगत्धा पावसी सिदक, प्रोस्सा, ते साड़ी अंद्रो पहचान आपने मूल पावनों पहचानना संत जी के इंदे सन केडी गल, मननी या ना मननी कदे एहोजी दूदा विच फास जाओ, दो चित हो जाओ, ता एगदा करू जिस गल्लों सुनके गुरूपती, प्यार, विश्वाश, ते खुशी वदे, अखां बांद कारके उस्ति मनलो, आते अपने चित्विच वसालो, ते जो सुनके संधे, शाग कावे, ओ ना करू ओनों सुनननाई चड़दू, ओसे थाई चड़दू एकवारिक राजा सी, ओ अपने लोकानले, ओ सब करदा सी, जो नाधी पलाईली होना चायदा सी, जो वी चायदा सी, ओस्तों किसे दा दुखनी सी वेख्या जान्दा, ओ बड़ाई वी निमर सी, एदे नालनल, ओ संतांधी सेवा वी करदा सी, हरे किसे दा आधरपाब वी कर एसली तुसी वारी वारी दसो कि इतने ऐसे कोण हन जो परतक हन जो पूरे समपूरन हन ते ऐसा गुरू बनोन है जो मिन्नु चंगा रा दिखोन जिसकी सेनुवी पतै ओ मिन्नु दसो सारा दरबार शानत हो गया इक ने केहा मिन्नू बत है एह जा संद किते है ओ सम पूरण ग्यानी है इक जना खड़ा होया ते कहन लगा समराड इक वारी सोच लवो ओ पगता है ओ संदता है पर उत वाड़ी बराबरी दे नहीं जे उना नू गुरू तुसी अब मनालया आते उना दी शरन वीच चलेगे प पर फिर तवाड़ी आपने लोग तवाड़ी बारे की सोच लगे क्योंकि उत वाड़ी बराबरी दे नहीं जे उस राजाने केहा प्रभू दे नाम ते कोई बराबरी दा आपे स्विच कोई ताल मेल नहीं है उना ने जदों कोल खड़े उना केहा कि मैं हुने किसेनू ये सुन सब हैरान होके कि राजे नू की हो गया ये राजा हुनदा होया वे इनने नरम सुबादा की में है इता साबदी मदद करदा रहें दै फिर जदों ओ राजा आप पैदल चल के गया उनने देख्या ओ संतता हथी किर्थ कर रहा सी ओ देखके बड़ा हैरान होया फिर पी ओ देख रहा सी कि ओ था अपने हत्थानाल बूट बना रहे सी ता राजा ने जाके मत्था टेक्या केंदे जी मैं तो अडिशरन आया मीनू सच्चा रस्ता वखाओ और गो केंदे ए बड़ा ओखा रस्ता है तू चाल लवेगा राजा केंदा हान जी मैं इससे लिता आय ता उन्हों दिख्या उन्हों बहुती प्रीत लग्गी होई है अपने गुरु नाल जुडनते तो केंदे तुसी सची ही ये गुरु वल जाने गुरु दी शरन नू जाने तुसी राजा हो राजा केंदा हान जी मैं जाने ता ओ संत जी कोल एक बाटा पे आया सी क्योंकि ओ बूट बना रहे सी ओ बाटे वीच जल उन्हा जो दो हाथ वीच पाया विचो थोड़ा जब जल कड लिया ओसे हाथ नाल राजे नुदिता क्या राजा ये पील है राजा ने हाथ वीच लैता लिया पर सोचन लगया मैं गंदा पाणी की में पीमा उमान वीच भी चार करन देख लिया किया किन्ने गुणा नाल पर ये पर फिर वीच दे मान वीच संदे आ गया ओसोचन लगया एकी गल की में पाणी की में पीला उन्हें जल नू पीता ना उन्हें सिर दिखावा कीता आते ओ जो जल सी ओ उन्हें अपने बाढ़े अंदर कर लिया जो दो कार जान पता मिननो की की बोल लानगे है ओकेंदी फिर की हो गया पिता जी मिन्नु दो, उन्हें जित्थे जित्थे दाग लगे सी, ओ तो तो मुँँ विच पालेया कपड़ा, जो दो मुँँ विच पालेया तो एकदम थल लेडिगी, कुझ समालेया तो खड़ी होगी, जो दो खड़ी होई ता एक अलग जया ही कर दे दिन बीत दे गई, अतियो कुडी दी चर्चा दूर दूर तक होन लगे, एक अलग राजे दे कन्नी वी पई, ओकेंदा चलो मैं भी देखा मा, एड़े केड़े इड़े अनमोल बचन बोल दिये, जो तो राजा उत्थे गया, राजा उन सिर चुकोन लगा, ओकेंदी तुसी मिन्नो इस काबल बनाया है, तो हैरान हो जानता है, कि मैं की कीता, मैं ता आज तो पहला कदे मिल्या ही नी, कदे कोई मुलाकात ही नी ओई, फिर की में, तो बेटी ने केहा, जो जालतो हानू, उस संते जी ने दिता सी, तुसी बहां अंदर पालिया सी, तो जदो तो उनलिया है, तो मैं ओ कपड़ा अपने मुझ पालिया, तो मैं परमात्मा दे लड़ लागी, मिन्नो समझ आ गया कि दुनिया की है, परमात्मा की है, इस संसार दा असली मतलब की है, तो ए सुन के जो दो ना सुने आ राजे ने, उस सिद्धा नंगी पैरी ही पज़ा गय परमात्मा नू समझना आया सी, तेनू कोई गल्त चीज मैं क्यों दिन्दा, कदी कोई गुरु देखे है कि अपने किसे नू कोई गल्त चीज दिन्दा होई, किसे गल्त रस्ते पान्दा होई, एही गल्त सानू समझन दी लोड है, जी आपा मी गुरु बानी पढ़ देया, अम्रित वेला संबाल देया गुरु कर जान देया गुरु कर जाके सेवा कर देया फिर वी गुरु ते शक है फिरो डोर कदे वी साधी मजबूत नहीं होवेगी जिमें तन्नेनों विश्वासी कि इस पत्थर विचों प्रभु हो आएगा ते दुद पीएगा क्योंकि उने ता रोज वेक्या सी कि एक पंडित अंदर जानदा सी दुद लेके ते ओठे केंदा सी कि उस प्रभु ने पीलया इसलिए उनु लगदा सी कि सची प्रमात्मा पिंदै उदे अटूट विश्वास करके प्रमात्मा आपाया सी दुद पी जिमें कि अपन सब नू पताये गल फिर साड़ा विश्वास क्यों नी है सारी गल ही उस पर मात्मा आते विश्वास दिये शिरी गुरु गरंच साइब दा इक इक शब्द उस पर मात्मा ने आप उचा रहे है फिर असी क्यों नी विश्वास कर दे क्यों सी डगमगा रहे है क्यों पटक रहे है अर ते सिंगा नू बार बार पुछया कि दसो पत्थर क्यों डूबरे हन। वार वार इको ही जवाब मिल्या कि पत्थर पारी सी ता डूब गया। फिर गुरु साहिब ने पाइनादलाल जी तो पुछया कि तुसी दसो पाइनादलाल जी बोले गुरु जी मीन तो इको ही गल उट गया ओडूब गया इसलिए तुसी भी अपने गुरू दे लड़ लगो ते तरो परमात्मा इनसान नुग कुछ सिखों ली मुश्कल रहावाच पौंदा है जो सिख जान दे हन ओ तर जान दे हन तो जो हिम्मत हार जान दे हन ओ हार ही जान दे इसलिए हिम्मत विश्वा अपने अंदर पैदा करो ते इक गल हमेशा याद रखो दुख कोई सजानी है सुग प्रमात्मा दे नेड़े हों दी कीमत है असी ओनना होर प्रभू दे नेड़े जाने ओनना प्रभू नुँ होर याद कर दे है ए जो तुकाहन गुर्बानी दिया ए रोज पड़या करो स् तुसी त्यार होओ ताहे बुल्या करो जै परसाद तेरो सुन्दर रूप सो प्रभसिमरे सदा अनूप इसलिए आज तो तुसी गुर्बानी दा जाप करना शुरू कर दो अते अपने गुरू ते अपने राबते ऐसा प्रोसा रखो कि ओ जो कर रहे है ओ तानू कबूल है तानू किसे तरण दा कोई शक नी क्योंकि परमात्मा जो साडेली कर दे है ओ सदा ही ठीक कर दे है जरूरी है जो असी मंगया आपा उन नहीं मिल दा कई वार तापा उदासों के बैठ चने की पता प्रभू ने उस्तों भी सोनी चीज साडे किसमच लिखी होवे उस्तों भी वद साडेली कुछ लिख्या होवे जो साडेली चंगा नहीं है ओ प्रभू नहीं देंदे जो साडेली बहुँ जादा वदी है जो अग्गे चल के भी साडे सही सेध देगा प्रभू सानू ओही चीज देंदेने परमात्मा साडे चोली ओही दात पाउंदेने इसलिए जो दुख है उन नहीं देगा